प्रणाम। मैं डॉक्टर राकेश वर्मा। आज का टॉपिक है वैज्ञानिक अध्यात्म। कि आप सभी जानते हैं अध्यात्म। आज विज्ञान का सभी लोग विज्ञान के बारे में जानना चाहते हैं, अध्यात्म के बारे में जानना चाहते हैं और अपने जीवन को विभिन्न तरीकों से जीना चाहते हैं। यहाँ पर सबसे पहले प्रश्न उठता है कि हम जीवन में क्या बनना चाहते हैं। हम अपने जीवन में एक लक्ष्य को निर्धारित करते हैं, उस लक्ष्य को हम कैसे पाएं, कैसे प्राप्त करें, ये आज के समय सबसे बड़ा विचारणीय प्रश्न है। हमारे सामने दो प्रकार के लक्ष्य होते हैं, एक आध्यात्मिक और एक भौतिक। में क्या हो सकता है कि हमारे पास पैसा हो, गाड़ी हो, खूब सारी सुख सुविधाएं हो, और अध्यात्म कहता है हटकर हम जो हमारे जीवन का उद्देश्य है उसकी प्राप्ति में लग जाएं। तो पर सबसे महत्वपूर्ण है कि हमारे सामने क्या लक्ष्य है, हम इसको जानने का प्रयास करें। यहाँ पर हम देखते हैं और एक उदाहरण के माध्यम से लक्ष्य को जानने का प्रयास करते हैं। शिव खेड़ा ने अपनी पुस्तक जीत आपकी में एक बहुत ही अच्छा है इस संबंध में कि एक बार एक किसान के पास एक छोटा सा कुत्ते का बच्चा था। जब गांव के पास की सड़क से कोई करती तो वह कुत्ते का बच्चा उस कार के पीछे दौड़ता। एक बार किसान के दोस्त ने पूछा, क्या आपको यकीन है यह कुत्ता किसी कार को पकड़ पाएगा? किसान ने उत्तर दिया, मित्र, यहाँ पर प्रश्न ये नहीं है कि कुत्ता कार को पकड़, यहाँ पर प्रश्न ये है, तो सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि किसान पूछता है कि यह कुत्ता अगर किसी कार को पकड़ लेगा क्या? मित्रों, यही हमारे साथ भी होता है कि हम अपने जीवन में बहुत सारे लक्ष्य लेते हैं और उनको पाने का प्रयास करते हैं, लेकिन आता है तो उसके बाद हम क्या करें, हम ये समझ नहीं पाते और कई सारी समस्याएं हमारे सामने आती रहती हैं। इसलिए सबसे महत्वपूर्ण है कि हम अपने जीवन का एक ऐसा लक्ष्य निर्धारित करें सबसे महत्व सबसे पहले अगर हम बात करें कि सृष्टि का निर्माण, सृष्टि का निर्माण कैसे हुआ तो जैसा कि हम जानते हैं कि संसार में दो चीज़ें हैं, जड़ और चेतन, जिनसे मिलकर संसार की सारी चीज़ें हुई हैं। पदार्थ और चेतना का समन्वय समस्त हलचलों एवं गतिविधियों का केंद्र है। वैज्ञानिक जड़ प्रकृति पर आधिपत्य स्थापित करने शोधरत हैं, जबकि अध्यात्मवादी जो अध्यात्म के मार्ग पर चलने वाला है, वह वह प्रकृति के क्षेत्र में दोनों ही अपने अपने प्रयासों में लगे हुए हैं और दोनों है। लेकिन जब तक दोनों में समन्वय नहीं, तब तक दोनों लोग समन्वय के अभाव में भटकते रहते हैं और जो चीज़ पाने का प्रयास करते हैं वो नहीं पाते, पा पाते। वैज्ञानिक अध्यात्म के इतिहास की बात करें तो देखते हैं कि प्राचीन काल से ही विज्ञान और अध्यात्म दोनों इस क्षेत्र में लगे थे कि किस तरह से पदार्थ और चेतना के मध्य की कड़ी को जोड़ने का प्रयास किया जाए। वेद एवं वैदिक साहित्य में स्वामी विवेकानंद कहते हैं कि किसी दूरदर्शी दर्शी के द्वारा या किसी ऐसे यंत्र के द्वारा वेदों का अध्ययन किया जाना चाहिए, उनमें एकत्व में पूर्णता प्राप्त कर लेने पर चेतना की प्रगति का संपूर्ण इतिहास हम जान सकते हैं। में निहित तथ्य, पदार्थ और चेतना इन दोनों पर प्रकाश डालकर समग्र को परिभाषित करते हैं, उद्घाटित। अगर हम देखें वैज्ञानिक अध्यात्म तो वेदों के अलावा है, उपनिषदों में एक बहुत ही वेद, उपनिषदों में एक प्रमुख ग्रंथ है ईशावास्य उपनिषद। उसमें कहा गया है विद्याम चा, अर्थात विद्या और अविद्या, इस रूप में वैज्ञानिक अध्यात्म को बताया गया है। मुंडक उपनिषद में भी इसको परा और अपरा विद्या के गया है। अगर हम बात करें वाल्मीकि रामायण का, में इसको बला और अति बला के रूप में बताया गया है। इस प्रकार से हम देखते हैं कि विभिन्न ग्रंथों में इसको आज सबसे कि जब हम विज्ञान की बात करें, पहले जानने का प्रयास करें कि विज्ञान आज किसके हाथ में? धनवानों के, राजाओं के या मनीषियों के? तो हम देखते हैं कि आज जो विज्ञान है, मनीषियों के, वह विज्ञान जो कि मनीषियों के हाथ में होना चाहिए था, आज धनवानों राजनीतिज्ञों के हाथ का खिलौना बन गया है। इसका नतीजा क्या हुआ है? आज समाज जो विज्ञान समाज के आज मौसम हरिद्वार का खराब है, इस कारण थोड़ा नेट प्रॉब्लम हो रही है। चेंज करने पर भी थोड़ा सा वाईफाई चेंज करने पर भी नहीं आ पा रहा है, इसके लिए क्षमा प्रार्थी हैं। तो हम ये कह रहे थे कि जो विज्ञान है वो सही सबके लिए। अच्छा अच्छा। हाँ हाँ।
किससे चल रहा है?
हेलो। ठीक है, तो आवाज़ आ रही होगी अब। थोड़ा सा हेडफोन लगा लिया, लोकेशन चेंज करने पर शायद आवाज़ सही आ रही है। तो हाँ, हम इसको कंटिन्यू करते हैं। आवाज़ आ रही होगी अब अच्छे से। यहाँ पर हम देखते हैं कि प्राचीन काल में हम सुनते थे कि रावण के पास असीम शक्तियाँ थी। उसने पंच तत्वों को अपना गुलाम बना रखा था। जब उसका मन करता था तब वर्षा होती थी, जब उसका मन करता था पवन देवता हवा करते थे। मित्रों, आज भी लगभग ऐसी ही स्थिति आ गई है कि विज्ञान ने प्रत्येक व्यक्तियों को रावण जैसी अथाह शक्ति दे दी है। पवन देवता पंखे के रूप में हमारे घर में विद्यमान रहते हैं। जब हम बटन दबाते हैं तो पंखा करते हैं। जल देवता नलके में बंद रहते हैं, जब हम टेप घुमाते हैं तो वहाँ से वो बाहर निकल करके हमको पानी देते हैं। इस तरह से हम देखते हैं कि विज्ञान ने आज इतनी ज़्यादा सुविधाएँ मनुष्य को दे दी हैं कि वह भूल बैठा है कि उसका जीवन का मुख्य उद्देश्य क्या है। वह भौतिकवादी चीज़ों में इतना ज़्यादा अपने आप को घुला मिला चुका है कि वह भूल गया है कि वास्तव में इस धरती पर आने का उद्देश्य क्या था। तो अगर हम इसको जानने का प्रयास करें कि वास्तव में हमारे जीवन का क्या उद्देश्य है तो हम बहुत कुछ कर सकते हैं और बहुत कुछ पा भी सकते हैं। आज विज्ञान क्या कर रहा है? विज्ञान हमें विनाश की ओर ले जा रहा है। अभी हम देखते हैं कि एक छोटा सा वायरस आया जिसे कोविड नाइन्टीन कहा गया। उसके कारण सभी लोग अपने घरों में बंद हो गए। पुरानी संस्कृति जिसे हम भारतीय संस्कृति कहते थे, उसी तरह से नमस्कार करना, घरों में रहना, घर में प्रवेश कर रहे हैं तो पैर धुलकर प्रवेश करना, सारी चीज़ें देखते हैं कि जो प्राचीन कालों में दी गई थी उसका हमने पालन करना शुरू कर दिया। तो सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि हम क्या सही है क्या गलत है इसका जब निर्णय करने में सक्षम हो पाते हैं तब हम प्रगति के मार्ग पर आगे बढ़ पाते हैं। तो वैज्ञानिक अध्यात्म की आवश्यकता क्या है, अगर हम इस पर चर्चा करें तो वैज्ञानिक अध्यात्म की आवश्यकता इसलिए भी है कि विनोबा जी इसको बहुत अच्छे ढंग से व्याख्यात करते हुए कहते हैं कि यदि एक व्यक्ति का एक हाथ बहुत मोटा हो जाए और दूसरा हाथ पतला रहे तो कैसा लगेगा? अगर दोनों एक जैसे हों तो ये बहुत ही अच्छा होगा। इसी प्रकार से अगर कोई व्यक्ति विज्ञान में तरक्की कर ले और अध्यात्म में जीरो हो तो उसका जीवन कैसा होगा? उसका जीवन ऐसा होगा जैसे कि एक हाथ किसी का पतला, एक हाथ मोटा, या किसी का एक हाथ, एक आंख बड़ी हो जाए, एक आंख छोटी हो जाए। तो दोनों के समान होने के लिए यह ज़रूरी है कि दोनों का विकास समान रूप से हो, विज्ञान का भी और अध्यात्म का भी। इसी में एक बहुत अच्छी कहानी आती है कि एक बार जंगल में आग लग गई, सभी लोग भागने लगे। जंगल के पास जो लोग जानवर के अलावा कुछ घर थे <clears throat> उसमें लोग रहते थे, तो वो लोग भागने लगे।
उसमें एक अंधा और एक लंगड़ा रहता था, दोनों लोग फंस गए। अंधे को दिखाई नहीं दे रहा था कि वो किधर भागे और लंगड़े जिसके दोनों पैर नहीं थे, वो भी परेशान था कि मैं क्या करूँ, मैं देख तो रहा हूँ, लेकिन मैं भाग नहीं सकता हूँ क्योंकि मेरे पैर नहीं। अचानक उसने अंधे को देखा, उसने उसको अपनी ओर बुलाया और कहा कि मित्र, हम दोनों अलग अलग अपने आप को बचा नहीं सकते हैं, लेकिन मुझको अपने कंधे पर बैठा लो, मैं तुम्हें रास्ता दिखाऊँगा और तुम चल सकते हो, तो हम दोनों बच सकते हैं। अंधे को उसकी बात समझ में आ गई तो लंगड़ा अंधे की कंधे पर सवार हो गया। लंगड़े ने रास्ता दिखाया और अंधा उस ओर चलता चला गया और दोनों ने अपने आप को बचा लिया। आज भी कमोवेश वही स्थिति है कि विज्ञान ने प्रगति तो इतनी कर ली है, लेकिन उसके ऊपर रोक लगाने वाला कोई नहीं है। आज पूरा विश्व परमाणु की ढेर पर, बारूद की ढेर पर बैठा हुआ है। किसी सिरफिरे ने अगर एक जरा सा माचिस की तीली भी लगा दी <coughs> तो वो कब नष्ट हो जाएगा कुछ नहीं कह सकते हैं। तो यहाँ पर सबसे ज़रूरी यही है कि विज्ञान के ऊपर कोई ना कोई एक कंट्रोल होना चाहिए। एक सड़क से कार जा रही है, कार चल तो रही है, लेकिन अगर उस पर चलाने वाला कोई मशीन है जिसके अंदर सॉफ्टवेयर है, अगर सामने कुत्ता आ जाए तो वो क्या करेगा? अगर उसके अंदर चेतना है, समझदारी है तो रोकेगा, <coughs> वरना उसको दबा के निकल जाएगा। तो सबसे बड़ी समझदारी या सबसे बड़ी समस्या भी आजकल यही है कि व्यक्ति क्या करे, कैसे करे। इसके लिए उसके पास समझ होनी चाहिए अध्यात्म की। विज्ञान का मतलब क्या है? विज्ञान का मतलब यही है कि विशिष्ट ज्ञान, किसी भी चीज़ का विशिष्ट ज्ञान। अगर एक व्यक्ति जो कि पढ़ा लिखा है दूसरे से कहता है कि मुझे एच टू ओ चाहिए, दूसरा अगर उसको जानता है तो वह उसको पानी ला के देगा, और अगर वो नहीं जानता है, पढ़ा लिखा नहीं है, तो वह उसको समझ ही नहीं पाएगा कि इस व्यक्ति को क्या चाहिए। इसी तरह से अध्यात्म भी है कि अध्यात्म एक बहुत उच्च स्तरीय विज्ञान है, उसमें अधिधन आत्म। विज्ञान तो हमें बाहरी दुनिया की ओर ले जाती है, अध्यात्म अंदर की ओर, अर्थात हमें हमारी चेतना जगत की ओर ले जाता है। <clears throat> और अगर दोनों एक साथ मिल जाएं तो, तो अगर दोनों एक साथ मिल जाते हैं तो व्यक्ति का संपूर्ण और सर्वांगीण विकास होगा, जिसकी कि आज हमें आवश्यकता है। आज हम ये नहीं कह सकते कि केवल हमें विज्ञान चाहिए या केवल हमें अध्यात्म चाहिए। <clears throat> इसीलिए पंडित श्री राम शर्मा आचार्य ने 1948 में इस पर आर्टिकल लिखा और सबके सामने वैज्ञानिक अध्यात्म का सही स्वरूप सामने लाए और इसके लिए उन्होंने एक पत्रिका भी निकाली जिसका नाम है अखंड ज्योति पत्रिका, जिसमें वैज्ञानिक अध्यात्म के आधार पर ज़्यादातर लेख, आर्टिकल लिखे जाते हैं और लोगों को इसके प्रति सजग किया जाता है। विज्ञान क्या कहता है? विज्ञान कहता है कि हमें जो सारी चीज़ें हैं उसका ज़्यादा से ज़्यादा हम कैसे उपयोग करें। <clears throat> अध्यात्म क्या कहता है? वो ये कहता है कि हमें ये देखना चाहिए कि हम किस रूप से अपने जीवन का सही ढंग से सही दिशा में प्रगति की ओर ले जा सकते हैं जीवन को, और किस तरह से अपने आप को सही रूप से मानव के रूप में संज्ञा दे सकते हैं। इसके लिए क्या करना होगा? <coughs> इसके लिए ये है कि हमें जिस चीज़ की जितनी आवश्यकता हो उसका अगर हम उतना ही प्रयोग करें तो निश्चित तौर पर हम सफल होंगे। उदाहरण के लिए घर में लाइट है, पंखा है और भी कई उपकरण है, अगर हमें आवश्यकता है तभी हम उसका उपयोग करें, अगर आवश्यकता नहीं है तो उसका हम उपयोग ना करें। क्योंकि होता है कि हमारे पास पैसा है, सुख संसाधन है, हम उसका उपयोग तो कर ले रहे हैं, लेकिन एक दूसरा व्यक्ति जो कहीं दूर बैठा है उस तक वह बिजली नहीं पहुँच पाएगी अगर हम इसका दुरुपयोग करते हैं। तो इसलिए सबसे ज़रूरी यही है कि हम इसका सही सदुपयोग करें और जो भी प्रकृति ने हमको चीज़ें दी हैं, संसाधन दिए हैं, उसका हम सही ढंग से अगर उपयोग करते हैं तो निश्चित तौर पर हम सही दिशा की ओर जा रहे हैं। ईश्वर ने, प्रकृति ने हमको बहुत सारी चीज़ें दी हैं। हम ईश्वर के राजकुमार हैं। ईश्वर ने हमको बहुत सारी शक्तियाँ दी हुई हैं। उन सभी शक्तियों का हमको स्वामी बनाया, लेकिन कब तक? तभी तक जब तक हम उसका सदुपयोग करें। और अगर हमने उसका दुरुपयोग करना शुरू किया तो प्रकृति अगर वह ठीक करने पे आएगी तो एक झटके में कर ली। एक छोटे से वायरस ने आदमी को आज घरों में रहने पर मजबूर कर दिया है, <clears throat> उसको सोचने पर मजबूर कर दिया है कि वास्तव में जीवन क्या है और जीवन पर किसकी सत्ता है, कौन इसको चला रहा है, कौन इसको संचालित कर रहा है। <clears throat> तो सबसे महत्वपूर्ण यही है कि हम अपने जीवन को, जीवन लक्ष्य को सही प्रकार से चलाएँ, चलाने का प्रयास करें तो निश्चित तौर पर हम अपने जीवन को सही दिशा में ले जा सकते हैं। इसी को <clears throat> लगभग सभी ग्रंथों में कहा भी गया है, बताया भी गया है। जितने भी महापुरुष आए हैं उन्होंने अपने जीवन के माध्यम से इस चीज़ को बताने का प्रयास किया है कि हम किस तरह से अपने आप को श्रेष्ठ मार्ग की ओर ले जाएँ और किस तरह से हम श्रेष्ठता को प्राप्त हो सकें।
कुछ अगर आपके प्रश्न हो तो उसे भी पूछ सकते हैं बीच बीच में, उस पर भी हम चर्चा कर लेंगे, क्योंकि ये वास्तव में एक बहुत ही विशद, एक बहुत ही विस्तृत टॉपिक है और इस पर बहुत लंबे व्याख्यान हो भी सकते हैं, लेकिन समय की मर्यादा को ध्यान में रखते हुए और लगभग समय होने भी वाला है तो समय की मर्यादा को ध्यान में रखते हुए हम आपसे और आपके कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न हैं जिनको कि हम ले लेंगे अगर वो आप लोग पूछते हैं। नहीं तो इसको हम आगे बढ़ाते हुए ये बताना चाहते थे कि जो वैज्ञानिक अध्यात्म है, यह वास्तव में संपूर्णता को लिए हुए है और व्यक्ति का सर्वांगीण विकास इसी के द्वारा संभव है। वैज्ञानिक अध्यात्म का <clears throat> ये मतलब नहीं है कि केवल हम विज्ञान को ही धारण करें या केवल अध्यात्म को भी, जो जितना हमारे लिए आवश्यक हो उसको हम अपने लिए धारण करें और उसी के अनुसार अपने जीवन को श्रेष्ठता की ओर ले जाने का प्रयास करें। ये सारी चीज़ें वैज्ञानिक अध्यात्म के अंदर समाहित हैं। स्वामी <clears throat> विवेकानंद भी जब विदेश गए, उन्होंने भी अपने व्याख्यान में एक बार बहुत अच्छे व्याख्यान में कहा कि मित्रों, हमारे एक हाथ में गीता हो, इसमें कोई बुराई नहीं, लेकिन एक हाथ में फुटबॉल भी हो। पंडित श्री राम शर्माचार्य इसको व्याख्यात करते हुए बड़े कहते हैं कि एक हाथ में माला, एक हाथ में भाला। अर्थात हम जब साधना जो भी श्रेष्ठ कार्य है उससे तो करते रहें, लेकिन उसके साथ साथ जो हमारा कर्म है, जो हमारा कर्तव्य है, उसको भी हम धारण करते चलें। कई बार लोग धर्म की व्याख्या करते हैं, वास्तव में धर्म का क्या अर्थ है? धर्म दृढ़ धातु से मिलकर बना है, जिसका अर्थ है धारण करना। किन चीज़ों को धारण करना? अच्छी चीज़ों को धारण करना। अगर हम भगवान राम के उपासक हैं तो राम ने अपने जीवन में जिन अच्छे विचारों को धारण किया, हम उन विचारों को अपने जीवन में अपनाएँ और उसके अनुसार कार्य करने का प्रयास करें तो वास्तव में हमारा राम को पूजना, भगवान को पूजना सार्थक सिद्ध होगा। वरना यही होगा कि हम भगवान का नाम लेते हैं, पूजा करते हैं, लेकिन वास्तव में हम उनके दिखाए रास्तों पर नहीं चलते या उनके विचारों को नहीं मानते। <coughs> पूजा पाठ भी करते हैं तो लोग किस तरह से? एक बार एक व्यक्ति ने किसी से सुना कि गणेश जी की पूजा करने पर जो हम चाहते हैं, जो हम मांगेंगे, वो हमें मिल जाएगा। <clears throat> उसने लाए गणेश जी की मूर्ति, उनको ला करके उनकी पूजा करने लगा। एक साल किया, दो साल किया, तीन साल किया।
ना गणेश जी प्रकट हुए, ना उसको कुछ मिला, उसको बहुत गुस्सा आई। तो उसने सुना कि लक्ष्मी जी बहुत जल्दी प्रसन्न होती हैं, धन देती हैं। <clears throat> तो बाज़ार से गया, लक्ष्मी जी की मूर्ति ले गया, गणेश जी के बगल में रखा और जैसे ही उसने आरती के लिए मोमबत्ती जलाई, आरती जलाई कि लक्ष्मी जी की पूजा करें तो देखा कि बगल में गणेश जी हैं। तो उसने कहा, इसकी धुआँ, इसकी खुशबू गणेश जी को नहीं लगनी चाहिए। उसने तुरंत थोड़ी सी रुई उठाई, गणेश जी की नाक में डाल दी। और जैसे ही नाक में डाली, तुरंत गणेश जी प्रकट हो गए। उसको आश्चर्य हुआ कि मैंने इतने दिन पूजा साधना की, ये प्रकट नहीं हुए, आज क्यों प्रकट हो गए? तो गणेश जी ने कहा, मैं इसलिए क्योंकि इससे पहले तुम केवल मेरी मूर्ति मान के प्रकट करते थे। आज पहले दिन तुम्हारे मन में ये ख्याल आया, तुम्हारे मन में ये विचार आया कि मैं भी सांस लेता हूँ। तो सबसे महत्वपूर्ण यही है कि जब हम ये मानने लगेंगे कि जो भी प्रतिमा जिसकी हम पूजा करते हैं वो जीवंत है, उसके अंदर भी <clears throat> हमारे जैसी चेतना है तो निश्चित तौर पर हमारे लिए प्रकट होंगे। उतनी श्रद्धा, भक्ति, भावना हो। एक प्रश्न आ रहा है how would you define spirituality यानी कि अध्यात्म को हम किस तरह से परिभाषित करें? <clears throat> अध्यात्म दो शब्दों से मिलकर बना है, अधिधन आत्म। आत्मा की ओर, अपने अंदर की ओर जाना, अपने आप को जानने का प्रयास करना अध्यात्म कहलाता है। एक अगला प्रश्न है regarding the connection between science and spirituality do you think the equality influence each other और one is more one is more present बहुत ही अच्छा प्रश्न है कि जब तक, अभी मैं उदाहरण भी दे रहा था कि अगर एक व्यक्ति का एक हाथ बहुत मोटा हो जाए, एक हाथ पतला हो जाए तो देखने में भद्दा लगेगा। जीवन में भी एक व्यक्ति कहता है कि मैं अध्यात्म को ही पूरा उतारूँगा, विज्ञान की कोई चीज़ इस्तेमाल नहीं करूँगा, ना पंखा, ना बिजली, ना पानी, ना ट्रेन। <coughs> तो जीवन कैसा होगा? निरर्थक हो जाएगा, क्योंकि उसको जहाँ भी जाना है, जो भी कार्य करना है, उसमें विज्ञान की चीज़ों की आवश्यकता पड़ नहीं है। एक विज्ञान वाला कहता है कि मैं सारी चीज़ें विज्ञान का ही प्रयोग करूँगा, अध्यात्म का नहीं करूँगा। <coughs> तो केवल अगर वो विज्ञान का ही प्रयोग करता है तो वो मशीन जैसा हो जाएगा कुछ दिनों के अंदर। क्यों? क्योंकि उसके सोचने समझने की क्षमता ही समाप्त होती जाएगी। तो दोनों का समन्वय जरूरी है। दोनों अगर हमारे अंदर समान रूप में नहीं होगा तो हम सही दिशा में नहीं जा पाएँगे और जो हमारा जीवन का लक्ष्य है उसको भी हम प्राप्त नहीं कर पाएँगे। इसलिए विज्ञान और अध्यात्म दोनों का हमारे जीवन में होना बहुत ही आवश्यक है और हम जितने आध्यात्मिक हों, उतने ही वैज्ञानिक भी हों। <clears throat> हम हर चीज़ को विज्ञान की कसौटी पर परखें और आध्यात्मिक रूप से यह सोचने का प्रयास करें कि यह चीज़ हमारे लिए फ़ायदेमंद है कि नहीं। <clears throat> कहीं ऐसा तो नहीं कि मैं जो चीज़ खरीद रहा हूँ, वह मेरे लिए आवश्यकता से अधिक है। एक छोटा सा अपने ऊपर परीक्षण करके देखिए, एक्सपेरिमेंट करके देखिए कि जब भी आप बाज़ार जाते हैं और कोई चीज़ खरीदना चाहते हैं तो ख़रीदने से पहले ये सोचें कि क्या वो मेरे लिए आवश्यक है, क्या उसके बिना मेरा कार्य चल सकता है? अगर चल सकता है तो ख़रीदने की क्या आवश्यकता है? आप अपने घर में देखें कि बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जिनका आपने इस्तेमाल नहीं किया। गुरुजी कहते थे कि अगर किसी वस्तु का इस्तेमाल, उपयोग तीन साल तक नहीं किया, इसका मतलब वो आपके लिए निरर्थक है, उसकी आपके लिए कोई आवश्यकता नहीं है। हमारे पास पैसा है तो इसका मतलब ये नहीं कि हम खूब सारी अनावश्यक चीज़ों को, खूब कपड़ों को, जूतों को, चप्पलों को सब सारी इकट्ठी कर लें, क्योंकि अनावश्यक रूप से हम इकट्ठी करेंगे, कर सकते हैं। लेकिन <clears throat> कोई ऐसा व्यक्ति है जिसको उसकी वास्तव में आवश्यकता है तो वह उसका उपयोग नहीं कर पाएगा। इसलिए जीवन में ये हमारे लिए सबसे महत्वपूर्ण है और इसको हमको हमेशा जानना चाहिए कि हमारे लिए किस चीज़ की आवश्यकता है, कितनी आवश्यकता है। और वास्तव में जब हम उपभोग नहीं उपयोग इसको अपने जीवन में उतारेंगे तो हमारे अंदर परिवर्तन आना प्रारंभ हो जाएगा। उपभोग नहीं उपयोग। एक बहुत बड़ा बिजनेसमैन है, उसके लिए कार की आवश्यकता है, वह उसके लिए उपयोग की चीज़ है। लेकिन उसका देखा देखी एक छोटा व्यक्ति जो कि साइकिल रिपेयरिंग करता है, छोटी दुकान वाला आता है, वो भी कहता है नहीं मेरे को भी कार चाहिए, मैं भी कार से आओ जाऊँगा, घूमूंगा, तो हो सकता है उसको उसकी उपयोगिता न हो। लेकिन आज क्या होता है कि समाज इस ओर बहुत तेज़ी से चल रहा है कि पड़ोस के पास अगर पड़ोसी ने कार खरीद ली तो मेरे पास भी कार होना चाहिए। कैसे होने चाहिए, चाहे मैं उधार लेके करूँ चाहे जैसे करूँ। और उसकी कार जितनी बड़ी है उससे बड़ी कार होनी चाहिए, उससे महंगी कार होनी चाहिए। और यहीं से हमारा जीवन में जो भी विचारधारा है या हमारा जीवन है वह गलत मार्ग की ओर चल पड़ता है, क्योंकि हम कार खरीद तो लिए लेकिन उसको अफोर्ड नहीं कर पाते हैं और परिवार में कई सारी समस्याएं आना प्रारंभ हो जाती हैं। तो इसलिए है कि आज समाज में सम बढ़ती हुई समस्याओं का कारण भी यही है कि व्यक्ति दूसरों का देखा देखी कार्य को कर रहा है। वह इस पर अगर निर्भर हो जाए कि जो मेरे लिए आवश्यक चीज़ हो, मैं केवल उसी कार्य को करूँ, जो मेरे लिए आवश्यक हो केवल उसी चीज़ को खरीदूं तो समाज में समरसता आएगी, जो भी ऊंच नीच, जो भी अमीरी गरीबी है, ये धीरे धीरे समाप्त होती जाएगी और व्यक्ति एक श्रेष्ठ मार्ग की ओर चलता जाएगा। विज्ञान ने जो भी दिया है, विज्ञान बुरा नहीं है। Science is a good servant but a bad master. और आज क्या हो रहा है कि धीरे धीरे हम साइंस को अपना सर्वेंट की जगह मास्टर बनाते जा रहे हैं। उदाहरण के लिए <clears throat> हम देखते हैं कि एक बार एक आदमी गाय को रस्सी से बाँध के ले जा रहा था। तो दूसरे ने पूछा कि इसमें दोनों में मालिक कौन है, गाय या जो गाय को ले जा रहा है? तो कहता है कि ज़ाहिर सी बात है, रस्सी गाय वाले के मालिक के पास है तो वही मालिक है। उसने कहा, ठीक है अच्छा देखो। उसने उससे रस्सी लेकर के छुड़ा दी और गाय भाग गई तेज। बोला, अब देखो क्या हो रहा है, गाय आगे भाग रही है, वो के पीछे भाग रहा है। तो कौन मालिक हुआ और कौन नौकर? अब तो उल्टा हो गया। तो यहाँ पर सबसे महत्वपूर्ण बात यही है कि <clears throat> हम विज्ञान को अपना नौकर बना के रखते हैं या मालिक, क्योंकि जितना ज़्यादा हम विज्ञान की चीज़ों के अधीन होते चले जाएँगे, वैसे वैसे हम अपने आप से दूर होने चले जाएँगे और कई प्रकार की समस्याओं से अपने आप को ग्रसित होते, करते चले जाएँगे। आज <clears throat> ज़्यादातर जो बीमारियाँ फैल रही हैं, उसका कारण भी यही है कि व्यक्ति शारीरिक श्रम कम करता जा रहा है। टीवी चलाना है तो उसके लिए रिमोट है, पंखे के लिए, लाइट के लिए, सारे स्विच बोर्ड वो चाहता है मेरे पास ही रहें, रिमोट रहे, बटन रहे, उसी से मैं एसी से लेकर सारी चीज़ें उसको संचालित करता रहूँ। और धीरे धीरे क्या होता है कि वह इसका इतना आदी होता है कि वो चलना फिरना भी बहुत कम कर देता है और धीरे धीरे शारीरिक श्रम कम होता जाता है, नतीजा विभिन्न प्रकार की व्याधियाँ उसको घेरती रहती हैं। सो इम्पॉर्टेंट चीज़ यही है कि how can we stress free, अपने आप को तनाव मुक्त कैसे रखें। तनाव मुक्त रखने का तरीका सबसे अच्छा यही है कि कुछ देर के लिए आँखें बंद करके ध्यान में बैठें, कुछ देर करके लिए अपने आप से जुड़ने का प्रयास करें, अपने आप को जानने का प्रयास करें, अपने जीवन लक्ष्य को जैसे जैसे हम जानने का प्रयास करेंगे वैसे वैसे अपने आप से जुड़ते जाएँगे और श्रेष्ठ मार्ग पर चलते चले जाएँगे। हम कुछ देर दिन में समय निकाल के लिए दो मिनट, तीन मिनट के लिए हर एक घंटे, दो घंटे के बाद बैठें, आँखें बंद करके अपने आप से जुड़कर देखें कि मैंने जो पिछला एक या दो घंटे बिताया, वह क्या मेरे लिए अच्छा था? जैसा मैं सोचता हूँ, जो भी मेरा लक्ष्य है जीवन का, उसकी प्राप्ति के लिए क्या ये सहायक है? अगर नहीं तो कहाँ पे चूक हुई? अगले एक दो घंटे में उसको दूर करने का प्रयास करें। अगर हम इसको अपने जीवन में उतारते चले जाएँगे तो निश्चित तौर पर हमारे अंदर परिवर्तन आना प्रारंभ हो जाएगा और हम श्रेष्ठ मार्ग की ओर बढ़ते चले जाएँगे। तो <coughs> मित्रों, हमारे लिए यही सबसे बड़ी बात है कि हम अपने आप को श्रेष्ठ बनाने का प्रयास करें। एक बहुत ही अच्छा प्रश्न आ रहा है, sir, what would be the best way to create a more scientifically informed public? आज के समय में सबसे महत्वपूर्ण बात भी यही है कि लोग हर चीज़ को जानना तो चाहते हैं, लेकिन उसके फ़ायदे क्या हैं, उसके नुकसान क्या है, इसको जानना नहीं चाहते। <clears throat> हमारे लिए <clears throat> क्या आवश्यक है, क्या आवश्यक नहीं है, इसको जानने का प्रयास नहीं करते। उदाहरण के लिए, आज से कुछ सालों पहले जब प्लास्टिक आई थी बाज़ार में, तो लोग उसको इस्तेमाल नहीं करने देते थे कि बहुत बेकार है। <clears throat> कुछ दिनों के बाद इस्तेमाल करने लगे, इतना ज़्यादा करने लगे कि उसके आदी हो गए। और आज के समय में हम देखते हैं कि प्लास्टिक कितना ज़्यादा, खासकर पतली पॉलीथीन, नुकसानदायक है। लेकिन मार्केट जाते हैं तो झोला लेके नहीं जाते। हम <clears throat> चाहते हैं कि दुकानदार हमको प्लास्टिक में ही सामान दे, प्लास्टिक कैरी बैग में सामान दे और उसी में ले आते हैं और उसको एक बार यूज़ करके फेंक देते हैं। लेकिन अगर हम थोड़ा सा अपने आप को सजग कर लें तो एक या दो झोला बैग लेकर के चले जाएँगे, इको फ्रेंडली होने का प्रयास करें। <clears throat> जब दिल्ली में पोल्यूशन बढ़ता है तभी ऑड इवन की याद आती है, तभी कार में शेयरिंग की बात आती है। अरे इसको साल भर क्यों नहीं चलाते? अगर हम इसको साल भर चलाएँ तो हमारा साइंटिफिकली जो भी हमारा जीवन है वो सही हो जाएगा। कि शेयरिंग कर लें, चार लोग हैं, चारों लोग एक ही कंपनी में जा रहे हैं तो चार गाड़ियों से क्यों जाएँ, एक ही से जाएँ। तीन गाड़ी का खर्चा बचेगा, जो भी प्रदूषण होता है वो काफ़ी कम होगा। <clears throat> चारों लोग आपस में जा रहे हैं, आपस में हँसते मुस्कुराते हुए बात करते हुए जा रहे हैं। तो इस तरह से हम अपने आप को एक श्रेष्ठ मार्ग में ढाल सकते हैं। नहीं तो ये भी हो सकता है कि चार लोग हैं, चार अलग अलग गाड़ियों से जा रहे हैं, आना जाना से लेके सब कुछ है। और मैं तो <coughs> कई बार कंपनियों में जाता हूँ तो वहाँ भी कहते हैं स्ट्रेस होता है। मैंने पूछा क्यों? कि सर आठ बजे हमको पंच करना है। तो मैंने कहा भाई आठ बजे पंच करना है और आपका घर से लेकर के आपका ऑफिस तक का समय अगर बीस मिनट लगता है तो आप बीस मिनट पहले या पच्चीस मिनट पहले ही क्यों निकलते हैं? अरे आप आधे घंटे या एक घंटे पहले निकलिए, आराम से धीरे धीरे ड्राइव करिए, दाएँ बाएँ प्रकृति को देखते हुए उसका आनंद लेते हुए आराम से चलिए। होता क्या है कि हम <clears throat> बीस मिनट का रास्ता है तो हम पंद्रह मिनट पहले चलेंगे, गाड़ी तेज़ ड्राइव करेंगे, रेस ड्राइविंग करेंगे, अपना जीवन भी जोखिम में डालते हैं, अगल बगल के लोग हैं उनका भी जान जोखिम में डालते हैं। <coughs> तो सबसे <coughs> ज़्यादा महत्वपूर्ण यही है कि हम समय से चलें, समय के अनुसार अपने आप को बांधने का प्रयास करें, तो निश्चित तौर पे हम अपनी रक्षा भी कर सकते हैं, दूसरे की रक्षा भी कर सकते हैं। <clears throat> हमारे जीवन में आसपास जो भी चीज़ें हैं, सारी की सारी विज्ञान ने इतनी तरक्की कर ली है कि हमारे लिए सारी सुख सुविधाएँ दी हैं। लेकिन हमको इसके लिए अवेयर होना पड़ेगा कि वह चीज़ हमारे लिए कितनी आवश्यक है। अपने घर को म्यूजियम तो हम नहीं बना सकते ना कि जो सारी चीज़ें सब घर में ला के रख दें। हमें ये ध्यान देना होगा कि क्या-क्या चीज़ें हमारे लिए आवश्यक है, क्या आवश्यक नहीं। <coughs> बहुत से विश्व में देश हैं जहाँ पर कि कई सारी चीज़ें आउट ऑफ डेट हो गई है और उसको आज भी हम अपने घरों में रखे हुए हैं। तो एक बार देख लें कि क्या हमारे लिए आवश्यक है कि नहीं। जापान जैसे देश में जहाँ पर कि माइक्रो ओवन को हटा दिया गया है, <clears throat> आज भी मैं कई घरों में जाता हूँ तो देखता हूँ कि वो माइक्रो ओवन में रखे हुए हैं, खाना को दोबारा और तुरंत गर्म करके देते हैं। पहला तो ये है कि किसी भी खाने को <clears throat> दोबारा गर्म नहीं करना चाहिए, उससे क्या होता है, नुकसान हो जाएगा। पहले जब फ्रिज नहीं था तो लोगों को गर्म गर्म खाना मिलता था, ताज़ा खाना मिलता था। अब फ्रिज में है तो खाना बना के रख दिया, <clears throat> दो दिन तीन दिन एक हफ्ते तक उसमें रखे रहते हैं कि समय नहीं है। अरे समय तो पहले भी था, आज भी नहीं है, आज भी समय है, लेकिन हम उस समय का उपयोग क्या करते हैं? टेलीविज़न देखने में, फालतू काम करने में बहुत समय है, लेकिन फ्रिज में खाना बना के रख देंगे, आटा सान के गूँथ के रख देंगे, जो कि बहुत ज़्यादा नुकसानदायक है। अगर हम वास्तव में वैज्ञानिक ढंग से अपने जीवन को जीना चाहते हैं तो हमें इन सब चीज़ों का ध्यान रखना ही होगा कि हमारा खान पान, हमारा जीवन शैली सभी कुछ <clears throat> विज्ञान के नियमों के अनुसार हो।
जिस तरह से कि एक घड़ी होती है जिससे हम समय देखते हैं, उसी तरह से हमारे शरीर के अंदर भी एक बायोलॉजिकल क्लॉक है जिसे जैविक घड़ी बोलते हैं। उसके अनुसार अगर हम अपनी दिनचर्या करने का प्रयास करें, अपने आप को चलने का प्रयास करें, तो हम वैज्ञानिक ढंग से अपने जीवन को चला सकते हैं। <coughs> जिस तरह से कि उदाहरण के तौर पर हम समझने का प्रयास करें कि आप अपने घर में अपनी पत्नी को कहते हो कि मेरे साथ पाँच छः दोस्त आ रहे हैं, उनका खाना बना के रखो, तो कहती है कि एक घंटे से पहले मत आना, कम से कम मुझे इतना टाइम लगेगा ही। <coughs> क्यों? क्योंकि सब चीज़ की तैयारी करनी है, एक दो के लिए तो बना सकते हैं, ज़्यादा लोग के लिए बनाने में दिक्कत होगी। इसी तरह से हमारे शरीर में भी क्या होता है कि जैसे हमारा खाना खाने का समय सुबह आठ बजे है, तो शरीर क्या करेगा कि साढ़े सात बजे ही डिफरेंट टाइप्स ऑफ एसिड्स है, एंजाइम्स है जो कि हमारे खाने को पचाते हैं, उसको तैयार करेगा और हमारे स्टमक यानी कि आमाशय में डाल देगा। <coughs> तो आठ बजे हमें खा लेना चाहिए। तो हम उस जैविक घड़ी के साथ अगर छेड़छाड़ करें कि खाना खाने का समय आठ बजे है, लेकिन आठ बजे नहीं साढ़े आठ बजे खा रहे हैं, कभी नौ बजे, अब क्या होगा <clears throat> कि आपने अपनी जैविक घड़ी को डिस्टर्ब कर दिया। तो वह पेट में जो भी एसिड्स हैं वो क्या करते हैं कि उसने अपना काम स्टार्ट कर दिया, आमाशय ने भी स्टार्ट कर दिया कि आठ बजे खाने आने वाला है। अब उसको कुछ नहीं मिल रहा तो वो धीरे धीरे म्यूकस की लेयर को काटता है, और अगर म्यूकस की लेयर काट गई तो आमाशय का जो मेन सरफेस है, थिन स्किन स्किन है, उसको काटेगा, <clears throat> उसको हम अल्सर कह देते हैं, डॉक्टर लोग अल्सर कहेंगे। तो गलती किसने की? गलती तो हमने की कि हम अपने आप को जो बायोलॉजिकल क्लॉक है जो कि हमारे अंदर हमारे शरीर को चलाती है, उसके साथ हम साथ हमने छेड़छाड़ प्रारंभ कर दी। तो हमारे लिए सबसे महत्वपूर्ण यही है कि हम जो भी ईश्वर ने हमको जीवन दिया है, शरीर के अंदर सारी चीज़ें दी हैं जिससे कि हम अपने आप को ठीक रख सकें, स्वस्थ रख सकें, उसके साथ छेड़छाड़ ना करें, तो निश्चित तौर पर हम अपने आप को स्वस्थ रख सकते हैं। बहुत सारे नियम हैं <clears throat> जिसको हम जान सकते हैं और उसके अनुसार अपने आप को चला सकते हैं। एक क्वेश्चन आ रहा है, I would request you to explain scientific reason behind yagna. Also I think this is also important to understand all of us. और एक प्रश्न है, क्या सर हम सभी को आप आपका योग निद्रा सेशन का सौभाग्य प्राप्त हो सकता है? अवश्य योग निद्रा का सेशन इसके बाद अगर कभी और क्लास हुई तो अवश्य आप लोग के लिए योग निद्रा का क्लास लेना पसंद करेंगे। <clears throat> लेकिन अभी ये जो एक बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न आ रहा है कि साइंटिफिक रीजन बिहाइंड यज्ञ यज्ञ का क्या विज्ञान है? तो वास्तव में हम देखते हैं कि यज्ञ का बहुत बड़ा विज्ञान है। यज्ञ से हमको बहुत सारी ऊर्जा मिलती है। आपको हम बता दें कि हरिद्वार में शांतिकुंज ने ब्रह्मवर्चस संस्थान गंगा नदी के पास 1979 में ब्रह्मवर्चस शोध संस्थान की स्थापना की, जिसके डायरेक्टर डॉक्टर प्रणव पंड्या जी, जो कि अभी अखिल विश्व भारत, अखिल विश्व गायत्री परिवार के हेड भी हैं, संचालक भी हैं, उनकी देखरेख पर वहाँ पर बहुत सारे वैज्ञानिक अनुसंधान हुए और ख़ासकर उन्होंने एक विशेष चैम्बर बनाया जिसमें कि यज्ञ के ऊपर काफ़ी रिसर्च की गई। तो ये पाया गया कि यज्ञ करने के बाद एक व्यक्ति को 200 किलो कैलोरी एनर्जी मिलती है। वातावरण में जो भी निगेटिव आयंस होते हैं वो किल होते हैं, बहुत से वायरस वगैरह हैं वो किल होते हैं। जब गोरखपुर में 1991 में अश्वमेध यज्ञ हुआ था तो वो वहाँ पे यूपी पोल्यूशन बोर्ड ने कहा कि हम अश्वमेध अश्वमेध यज्ञ होने से पहले प्री और पोस्ट लेंगे और देखेंगे कि आप लोग जो कहते हैं कि इससे वातावरण शुद्ध होता है, यह वास्तव में हो, ऐसा होता है कि नहीं। तो उन्होंने वहाँ के पानी का जो है सैंपल लिया, हवा का सैंपल लिया, <clears throat> मिट्टी का सैंपल लिया, एग्रीकल्चर लैंड से उसका सैंपल लिया। और यज्ञ के बाद जब उन्होंने दोबारा सैंपल लिया तो उनके आश्चर्य का ठिकाना नहीं रहा कि बहुत से जो पानी के बैक्टीरिया और हवा के बैक्टीरिया वो ख़त्म हो गए और मिट्टी में भी जो विषाणु जीवाणु जो कि नुकसानदायक थे वो भी नष्ट हो गए। तो उन्होंने उसके बाद कहा कि वास्तव में यज्ञ के बहुत ज़्यादा लाभ हैं और हमने तो बहुत सारे जगहों पे देखा है। अभी मैं दो साल पहले अमेरिका गया था तो वहाँ न्यूयॉर्क में हमारे एक परिचित हैं, उनके यहाँ घर पे ले गए तो वो दिखा रहे थे कि मैं अपने घर से रोज़ सुबह यज्ञ करता हूँ। तो यज्ञ करके उन्होंने दिखाया था कि खिड़की के पास एक पेड़ था तो खिड़की के पास वाले जो फल थे वो बहुत बड़े थे और पे, उसी पेड़ के दूसरी तरफ़ के जो फल थे वो काफ़ी छोटे थे। तो उन्होंने बताया कि देखिए यज्ञ का ये कितना ज़्यादा लाभ है कि जो जो चल रहा है उसको हम देख सकते हैं और कर सकते हैं। तो इस प्रकार से हम देखते हैं कि यज्ञ के बहुत सारे लाभ हैं और
अरे एक लाभ हम भी बता दें उसमें क्या
यज्ञ के बहुत सारे लाभ हैं
बता दें लाभ लाभ हमसे पढ़वा लो।
और उन लाभों को हम अपने व्यक्तिगत जीवन में उतार भी सकते हैं और देख भी सकते हैं। इसके अलावा यज्ञ में अभी हम आपको बता दें, जब हम हमारे यहाँ देव संस्कृति विश्वविद्यालय में समग्र स्वास्थ्य प्रबंधन है, यहाँ पर यज्ञोपैथी नाम से चिकित्सा भी की जाती है और यहाँ पे कई ऐसे पेशेंट्स हैं जिनको इसके माध्यम से ठीक भी किया जा रहा है। यहाँ पे एचआईवी पॉजिटिव के पेशेंट आए पेशेंट्स आए थे, कैंसर के प्राइमरी स्टेज में, सेकेंडरी स्टेज में अगर आते हैं तो उन पेशेंट्स को ठीक किया जा रहा है। <clears throat> मैं तो लगभग कई सालों से मैं जुड़ा हुआ हूँ। मैंने एक बार पार्किंसन का पेशेंट आए थे, उस पर तीन साल के अंदर बहुत अच्छा इसका रिजल्ट मिला। तो हम इस प्रकार से कह सकते हैं कि यज्ञ के बहुत ही ज़्यादा लाभ हैं जो कि हम अपने जीवन में इसको उतारते हैं। वास्तव में <clears throat> हम इसको देखें तो योग भी कहता है और अध्यात्म भी कि हमारे शरीर में, हमारा जो शरीर है इसके तीन अंग है, सूक्ष्म, कारण और स्थूल। स्थूल जो कि हमारा दिखाई दे रहा है, सूक्ष्म कारण जो कि दिखाई नहीं दे रहा है। जो तो जो हमारी बीमारियाँ होती हैं वह संस्कार जन्य होती हैं, <clears throat> या ये कह लें कि उसके बीज प्रसुप्त रूप में सूक्ष्म या कारण शरीर में रहते हैं। तो जब तक हम स्थूल शरीर की केवल हम चिकित्सा करते रहते हैं, कई बार <clears throat> बीमारी दूर नहीं होती है। तो अगर हम यज्ञ करते हैं <clears throat> तो यज्ञ जो है <clears throat> sorry यज्ञ जो है सूक्ष्म और कारण शरीर पर इफेक्ट करता है और इसके द्वारा काफ़ी लाभ होते हैं। इसको उदाहरण से भी हम समझ सकते हैं कि घर में हम बैठे हुए हैं, अगर हम एक मिर्च खाते हैं तो केवल उसकी कड़वाहट हमको लगती है, लेकिन अगर आग में जलाकर, घर में आग जलाकर उसमें मिर्च को डाल दें तो जितने लोग हैं सबको छींक आएगी, सब तक उसकी महक या उसका असर होगा। तो इस तरह से हम देखते हैं कि यज्ञ का सूक्ष्म रूप से असर होता है और ये काफ़ी अधिक दूर दूर तक फैलता है। और अभी तो जर्मन में और कई जगह पे ऐसे एक्सपेरिमेंट्स हो रहे हैं, कभी कई ऐसे रिसर्च हैं उसमें देखा जा रहा है और वो लोग खासकर अग्निहोत्र करते हैं। <coughs> इसमें सुबह सूर्योदय और सूर्यास्त के समय छोटे मंत्रों के द्वारा आहुति देते हैं और वो कई सालों से कर रहे हैं। और उन्होंने कहा है कि जहाँ जहाँ पे भी कर रहे हैं वहाँ पर फसलें हैं, उसका प्रोडक्शन काफ़ी बड़ा हो गया, बढ़ गया है, <clears throat> पेड़ों में फल ज़्यादा अच्छे आने लगे हैं और इसके कई सारे एक्सपेरिमेंट अब धीरे धीरे पूरे विश्व में हो रहे हैं। और इसी तरह से एक श्री यंत्र भी होता है जिसको कि पृथ्वी के अंदर एक निश्चित गहराई में डाला जाता है और बंजर ज़मीन या कैसी भी ज़मीन हो वह कुछ समय के बाद उर्वरक हो जाती है। अगर वो ज़मीन अच्छी है तो उसकी और ज़्यादा अच्छी ज़मीन हो जाती है, उसकी फसल बढ़ जाती है। तो इस तरह से हम देखते हैं कि अगर हम सही ढंग से यज्ञ करते हैं तो इसके बहुत सारे लाभ हैं और इसके चिकित्सीय पद्धति भी बहुत सारी हैं। अगर अभी तो समय कम है, अगर आपके पास कभी समय हो तो हरिद्वार में देव संस्कृति विश्वविद्यालय में आइए, यहाँ पे समग्र स्वास्थ्य प्रबंधन में पूरा का पूरा यज्ञ के ऊपर अनुसंधान होता है और इसमें विभिन्न जड़ी बूटियाँ उनका आप देख सकते हैं कि किस तरह से उसके मिश्रण से क्या इफ़ेक्ट पड़ता है। और इस तरह के कई यहाँ पे मशीन्स भी अब धीरे धीरे लगाई जा रही हैं और कई रिसर्च यहाँ पे इस पर की जा रही हैं। तो समय समाप्त होता है। आप लोग के साथ बात करके मिलके बहुत अच्छा लगा। इस क्लास का समापन जैसा कि मेरे स्टूडेंट जानते हैं कि मैं किस तरह से करता हूँ। आप सभी से निवेदन है कि आँखों को बंद कर लें एक मिनट के लिए। क्लास का समापन करते हैं। आँखें बंद करके भावना करें कि हमारे अंदर, भीतर, बाहर चारों तरफ़ शांति शांति शांति। एक बार ओम का दीर्घ उच्चारण करेंगे, तीन बार शांति शांति शांति। लंबी गहरी श्वास लें। ओ शांति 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 हरि ओम। हमारे भीतर बाहर चारों तरफ़ शांति हो, पूरे विश्व में शांति हो, सुख का वातावरण हो, सभी के अंदर अच्छी भावना हो। इसी के साथ कि आपका दिन शुभ हो, मंगलमय हो। आप सभी को प्रणाम, बहुत बहुत धन्यवाद।